हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका IGNOU BABA में। I hope you are doing well. दोस्तों, ड्यू ने यूजी एडमिशन यानी कि अंडर ग्रेजुएट एडमिशन 2022 के लिए कल ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज किया और एक नए पोर्टल का भी लॉन्च किया गया है जिसका नाम है admission dot U O D dot A C dot in. इस पोर्टल पे आप ड्यू के लिए अप्लाई कर सकते हैं अंडर ग्रेजुएट के लिए, यानी कि ग्रेजुएशन में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको लिंक ओपन करना पड़ेगा admission dot U O D dot A C dot in. ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करूंगा। और इस बार ड्यू ने ग्रेजुएशन में एडमिशन के लिए एक नया पोर्टल भी लॉन्च किया है जिसका नाम रखा गया है कॉमन सीट अलोकेशन सिस्टम। और इस बार जो एडमिशन होने वाला है वो डिफरेंट तरीके से होने वाला है पिछले सालों के अकॉर्डिंग। मतलब पिछले साल जो एडमिशन हुआ था वो थोड़ा डिफरेंट हुआ था, क्योंकि पिछले साल जो एडमिशन हुए थे वो सी यू ई टी के बेस पे नहीं हुए थे, लेकिन जो इस बार एडमिशन होने वाला है वो सी यू ई टी के बेस पे होने वाला है। तो इस बार एडमिशन का जो प्रोसेस होगा वो कम्प्लीटली डिफरेंट होगा, क्योंकि इस बार जो आप सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट में जो स्कोर प्राप्त करोगे, जो स्कोर आपको मिलेगा उसके अकॉर्डिंग ही आपको सीट मिलेगी, मतलब वो सब्जेक्ट मिलेगा जिसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और मज़ेदार वीडियो होने वाली है, क्योंकि इसमें आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं कि कैसे अप्लाई करना है, एडमिशन कब होगा, क्या प्रोसेस रहेगा, कितने फेज में होगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, और मतलब एडमिशन से रिलेटेड जितनी भी जानकारी है वो इस वीडियो में कंप्लीट आपको मिलेगी। ठीक है, इसके अलावा आपको दूसरी वीडियो नहीं देखनी पड़ेगी एडमिशन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं बताना चाहता हूं कि आपको एक ही वेबसाइट ओपन करनी है, किसी दूसरे वेबसाइट पे नहीं जानी है। दोबारा वेबसाइट का नाम बता रहा हूँ, इसके लिंक को मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डालूंगा, जहां से आप डायरेक्टली ओपन कर सकते हो। वेबसाइट का नाम है, लिंक का नाम है admission dot U O D dot A C dot in. जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन करोगे, ये ऑफिशियल वेबसाइट है सिर्फ और सिर्फ अंडर ग्रेजुएट यानी कि ट्वेल्थ पास करने के बाद ग्रेजुएशन में एडमिशन लेने के लिए सिर्फ और सिर्फ ये वेबसाइट है। यहाँ पर आएंगे तो देखेंगे लिखा हुआ है एडमिशन 2022-2023। इसमें आपको ओपन करना है C S A S registration link 2022, यानी कि common seat allocation system registration link 2022। इस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप ऑफिशियल वेबसाइट पर यहाँ पर मतलब पहुंच जाएंगे, जहां से आपका मतलब एडमिशन का फर्दर प्रोसेस शुरू होगा। ठीक है, यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ लिखा आ रहा है ऑलरेडी रजिस्टर्ड। ठीक है, तो आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको इसमें नहीं जाना है, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है न्यू रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। तो न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, अभी सिर्फ आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। एडमिशन का जो मतलब फुल प्रोसेस है ना वो मैं आपको समझा देता हूँ। पहले यहाँ पर देख सकते हैं आप थर्ड पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, the common seat allocation system 2022 of University of Delhi is divided in three phase. यानी कि जो आपका एडमिशन है वो थ्री फेज में होगा, तीन फेज में होगा। मतलब कि ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आपने डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन कर लिया बस एडमिशन हो गया, नहीं नहीं, आप रजिस्ट्रेशन करेंगे, फिर क्या होगा, यहाँ पर देखिए फेज वन में APPLYING TO UNIVERSITY OF DELHI, यानी कि जो आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करेंगे ये अप्लाई करेंगे, ठीक है। फेज सेकंड में क्या होगा, filling the preference for the exam and colleges. ये कब आएगा, जब सीयूईटी का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा, और होपफुली ऐसा बताया जा रहा है कि 15 सितंबर तक मतलब रिजल्ट आ जाएगा। देखिए आगे क्या होता है, आगे डिले भी हो सकता है, ये ऑफिशियल अभी नोटिफिकेशन नहीं है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन एक दो दिन पहले ही आएगा, तो देख लीजिए, वेट कर लीजिए कब तक आता है सीयूईटी का रिजल्ट। लेकिन फेज सेकंड कब प्रोसेस, ये प्रोसेस कब स्टार्ट होगा, जब सीयूईटी का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। फेज सेकंड में क्या होगा, filling the preference for the program and colleges, मतलब कि आप प्रेफरेंस चूज करोगे कि आपको कौन सा सब्जेक्ट चाहिए, फॉर एग्जांपल हिस्ट्री चाहिए, ज्योग्राफी चाहिए, केमिस्ट्री चाहिए, क्या चाहिए और कौन से कॉलेज चाहिए, ये सेकंड फेज में होगा। थर्ड फेज में क्या होगा, ALLOCATION-CUM-ADMISSION, मतलब कि आपने जो प्रेफरेंस चूज किया है उसके बेस पे आपको एडमिशन दे दिया जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के लिए क्या चाहिए आपको, कैंडिडेट्स सीयूईटी एप्लीकेशन नंबर, जो आपका सीयूईटी का एप्लीकेशन नंबर है वो डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और यहाँ पर कैप्चा कोड डालना है। इतना डालने के बाद यहाँ पर रजिस्टर कर देना है, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है जो कि हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है, रेड कलर में भी लिखा हुआ है, तो एक बार मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ, आपके लिए ईजी रहेगा। Candidate can log in to common seat allocation system application portal through their registered CUET application number only, यानी कि रजिस्ट्रेशन के लिए आपके पास सीयूईटी का एप्लीकेशन नंबर होना चाहिए तभी होगा, ठीक है। Name, photograph and signature will be auto integrated from CUET 2022 application form, this will be not non editable. बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है, बहुत इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान में रखने की जरूरत है। अगर आपने मतलब यहाँ पर कुछ गलती की है तो आपके लिए बहुत आगे कठिनाई हो सकती है। देखिए मैं बताता हूँ सेकंड पॉइंट में क्या बताया गया है, यानी कि जो आपने सीयूईटी के लिए अप्लाई किया था ना, जब कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट का जब फॉर्म फिल किया था, उस टाइम जो आपने अपना नाम डाला था, अपना फोटोग्राफ अपलोड किया था, अपना सिग्नेचर अपलोड किया था, वो डायरेक्टली इसमें इंटीग्रेट हो जाएगा इस एप्लीकेशन फॉर्म में जो डीयू के लिए आप अप्लाई कर रहे हो। मतलब आपको ये यहाँ पर क्या कहते हैं दोबारा से मतलब अपलोड नहीं करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ, ऑटो इंटीग्रेटेड, यानी कि अपने आप ही इंटीग्रेट हो जाएगा, इसमें जुड़ जाएगा। किससे, सीयूईटी यूजी 2022 एप्लीकेशन फॉर्म से, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है, ध्यान में रखने वाली चीज़ है, इसको ध्यान में रखिए, ठीक है। अब थर्ड पॉइंट में लिखा हुआ है candidate must use his her own CUET application number only, अपना ही यूज करना है, किसी और का नहीं, नहीं एडमिशन कैंसिल भी हो सकता है। फोर्थ में लिखा है candidate are encourage to use latest version of Google Chrome, ठीक है, ये तो आपके पास होगा, ये कुछ ज़्यादा जरूरी नहीं है। फिफ्थ पॉइंट भी ज़्यादा जरूरी नहीं है, आप अपना login ID, detail, password, email ID, ये सब आपको ध्यान में रखना है। अब चलते हैं होम पे। होम पे कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी लिखा हुआ है, ठीक है, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है। इसके अलावा फोर्थ पॉइंट में कुछ आपके यहाँ पे मतलब फीस है, ये जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए ढाई सौ रुपये है ये रजिस्ट्रेशन फ़ी, और एस टी एस एस सी के लिए सौ रुपये है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कुछ और जानकारी आपको देना चाहता हूँ, जो स्टूडेंट है उनके और भी क्वेश्चन हो सकते हैं कि क्या मतलब 2022 के लिए जो ड्यू का एडमिशन हो रहा है उसका फॉर्म आउट हो चुका है। तो यस, अभी मैंने आपको दिखाया ये फॉर्म ही था। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करके जब आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर और आपको डिटेल फिल करना है और वो बहुत ही ईजी डिटेल है। अगर आप उन डिटेल को मतलब फिल करने में कुछ डिफिकल्टी फेस कर रहे हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट कीजिए टेलीग्राम पर। सिंपली क्या करना है, आपको सर्च करना है ignou babaji, जो सबसे टॉप पे ग्रुप आएगा उसको मतलब ज्वाइन कीजिए और अपने क्वेश्चन पुट कीजिए, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको बता दिया ये अभी पहला फेज़ है, दूसरा फेज़ स्टार्ट होगा जो सीयूईटी का रिजल्ट है वो आने के बाद, ठीक है। तो एडमिशन स्टार्ट हो चुका है। How to how do I apply to Delhi University, मैंने आपको मतलब ये वेबसाइट बता दिया admission dot U O D dot A C dot in. और जब आप इस वेबसाइट पर जाओगे तो फर्दर आपको जाना है किस पे, U G admission dot U O D dot A C dot in, ठीक है। ये कॉमन सिस्टम अलोकेशन सिस्टम वाली वेबसाइट है, उस पर आपको रजिस्टर करके अप्लाई करना है, ठीक है। और अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, when is the last date for registration for DU admission this year, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है, ठीक है। देखिए मतलब इंडियन एक्सप्रेस के अकॉर्डिंग ये जानकारी है। इंडियन एक्सप्रेस की माने तो ये बताया इन्होंने कि, और इनको एक ड्यू के ऑफिशियल ने बताया, सीनियर ऑफिशियल ने, उन्होंने बताया कि तीन अक्टूबर को ये मतलब रजिस्ट्रेशन क्लोज हो जाएगा, ये वाला रजिस्ट्रेशन, न्यू रजिस्ट्रेशन ये क्लोज हो जाएगा तीन अक्टूबर को, ठीक है। तो आप तीन अक्टूबर का वेट मत कीजिए, जल्द से जल्द अपना मतलब रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। और तीन अक्टूबर के बाद क्या होगा, काउंसलिंग सेशन स्टार्ट हो जाएगा। मतलब देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, how do I apply to DU on the common system allocation system portal, ठीक है। अब मैं ये तो मैंने आपको बता ही दिया है यहाँ पर कि ये कैसे मतलब न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाना है, यहाँ पर अपना रजिस्टर करना है, रजिस्टर करने के बाद यहाँ पर लॉगिन करना है, लॉगिन करने के बाद आपको सिंपल जानकारी डालना है, लाइक मतलब अपना डिटेल डालना है, मार्कशीट डालना है, फोटो सिग्नेचर ये अपने आप ही ऑटो अपलोड हो जाएगा, ठीक है। एक पेमेंट करना है छोटा सा, ठीक है, ये जो यहाँ पर ढाई सौ और सौ रुपये की है, जो भी आप फॉलो करते हो कैटेगरी में चूज देख लेना है, ठीक है। और इसके अलावा फिर उसका स्क्रीनशॉट ले लेना है फर्दर रेफरेंस के लिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, देखिए C U E T result will be announced by September fifteen, जैसा कि मैंने आपको बताया कि ऐसा बताया जा रहा है कि पंद्रह सितंबर तक आ जाएगा। और ये सारी जानकारी मैंने आपको बता ही दी है। इसके अलावा एक और सिंपल जानकारी ये है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे, तो आपको यहाँ पर अपने पास रखना है ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट, टेंथ क्लास की मार्कशीट और जो सी यू ई टी का स्कोर कार्ड है, ठीक है, जब मिल जाएगा आपको तब, ठीक है। Migration transfer certificate, photograph, signature, print out of application fees, और यहाँ पर रिजर्व कैटेगरी का कोई सर्टिफिकेट है तो वो भी। दोस्तों आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि एडमिशन का प्रोसेस क्या है, कहाँ से अप्लाई करना है। बहुत इजी है, कोई मुश्किल नहीं है, कैफ़े वाले के पास जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है आपको, आप इजीली कर सकोगे, मुझे इतना विश्वास है। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.